हेलो एवरीवन, आज का जो मेरा सेशन है वो स्पेशली 23-24 NIMCET स्टूडेंट के लिए है, जो NIMCET, जेएनयू, डीयू, बीएचयू ऐसे एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं। देखिए, आप देख रहे हैं कि दिन पर दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है और नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपीयरिंग कैंडिडेट हैं, अगर हम देखें तो पिछले 3 इयर्स में हर साल डबल होते जा रहे हैं। इसलिए अगर हम सही समय पे प्रॉपर गाइडेंस के अंदर प्रिपरेशन करते हैं तो उसका बेनिफिट मिलता है। तो इस बार हम लोग 23 का जो न्यू बैच है और 24 का वो 8 ऑफ दिसंबर से स्टार्ट कर रहे हैं। नॉर्मली जनवरी में होता है, पर इतनी इंक्वायरी थी, बच्चों ने ऑलरेडी रजिस्टर्ड करवा लिया इस बैच के लिए। और इस बैच में हमने 2 असेसमेंट टेस्ट भी रखे हैं और ये असेसमेंट टेस्ट का लेवल है 9th और 10th। तो आप ज्वाइन करने से पहले मैं कहूंगा आप ये टेस्ट भी दीजिएगा, कैसे देना है टेस्ट वो मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करता हूं कि 23 और 24 के लिए दो तरह से हमारे बैचेस स्टार्ट होंगे, एक क्लासरूम प्रोग्राम और एक ऑनलाइन प्रोग्राम। यदि आप क्लासरूम प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, उसके लिए आपको भोपाल आना होगा और यहाँ पर आने के बाद हॉस्टल फैसिलिटी रहती है, क्योंकि इम्पीटस में बहुत बच्चे आउटसाइडर्स होते हैं और हर स्टेट के बच्चे आते हैं, तो आपको हॉस्टल अवेलेबल रहेगा। पर यदि आप अभी, क्योंकि हो सकता है आप कॉलेज की वजह से, आप क्योंकि कॉलेजेस ओपन हो गए नहीं आ सकते, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप ऑनलाइन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे ज्वाइन करेंगे और किस ढंग से हम इस बैच को कवर करेंगे वो मैं बताता हूं, और किस ढंग से आप सेल्फ असेसमेंट टेस्ट देंगे। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि आप क्या करिएगा कि live dot impetus gurukul dot com पे जाइएगा, हमारी जो वेबसाइट है उस पर जैसे ही आप जाएंगे तो कोर्स लिस्ट में जाइएगा। और अगर आप 22-23 के लिए हैं तो याद रखिएगा, ऐसा भी नहीं कि बैच बहुत पहला बैच है, A B C D E batch हो चुका है, यानी एक राउंड ऑफ सिलेबस हो गया। अब न्यू बैच जो स्टार्ट हो रहा है एफ बैच, जो कि 8 ऑफ दिसंबर से स्टार्ट होगा और साथ में न्यू टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट होगी। आप जैसे ही इसको क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको ये बैच ओपन हो जाएगा। इसमें और इसमें यहां पर जब जाएंगे आप तो ये देखिए सेल्फ असेसमेंट टेस्ट है और इसका जो सिलेबस है वो 9th और 10th level के ऊपर है। तो इससे आप समझ पाएंगे, क्योंकि मेरा ये प्लान है कि इस बार जो 23-24 का बैच हो, हमेशा ही मैं ऐसा करता हूं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूं, यानी फर्स्ट 1 मंथ फाउंडेशन मैथ्स जिसे कहते हैं, वो जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो पूरा कवर किया जाए, और फिर धीरे धीरे maths, quantitative aptitude, logical reasoning और कंप्यूटर फंडामेंटल, यानी सब कुछ कवर हो। रेगुलर बेसिस पे आप मटेरियल के साथ पढ़ाई करें। इसके अलावा आपके वीकली इसमें टेस्ट होंगे। क्या होता है जब हम प्रॉपर गाइडेंस के अंदर पढ़ाई करते हैं तो उसका हमेशा फायदा होता है। सेल्फ स्टडी से अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं और अगर आपकी पढ़ाई रोग रेगुलर 6 our 7 our हो रही तो ओके, उस केस में मैं आपको बोलूंगा कि आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें। मैं एक हमेशा एक बात बोलता हूं कि ये आपको असेस करना है कि आपकी पढ़ाई कैसी हो रही है।
तो आप में से कई बच्चे ऐसा करते हैं कि आप बोलते हैं सेल्फ स्टडी से, पर सेल्फ स्टडी के साथ भी एक कमिटमेंट लगेगा, रेगुलरिटी लगेगी, किस मंथ में कितना सिलेबस कवर करना है। अगर वो सब टाइमली चल रहा है तो आप टेस्ट सीरीज के साथ जुड़े, और अगर आपकी रेगुलरिटी या पंक्चुअलिटी नहीं आ रही तो मेरा सजेशन ये है कि आप रेगुलर बैच ज्वाइन करें। इसमें एक सबसे बड़ा फायदा होगा कि एवरी डे क्लासेस होंगी और ये क्लासेस बढ़ते बढ़ते पर डे टू क्लासेस हो जाएंगी बाद में। अभी जरूर वन क्लास से स्टार्ट करेंगे, फिर नेक्स्ट मंथ में टू क्लासेस होंगी, और टाइमिंग हमेशा हम ऐसा रखते हैं कि जिससे कॉलेज की प्रॉब्लम ना हो, या तो मॉर्निंग टेन के पहले या इवनिंग फोर, फोर थर्टी के बाद। तो इस तरह से आप इस क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। फर्स्ट वन मंथ में हम लोग बेसिक फाउंडेशन मैथ्स को कवर करेंगे, जिससे कि आप एक स्ट्रॉन्ग बेस बना पाए, और फिर हम धीरे-धीरे अपने सिलेबस को कवर करेंगे। सबसे मेजर और इंपॉर्टेंट पार्ट होता है NIMCET या किसी भी एमसी एंट्रेंस के लिए मैथमेटिक्स स्किल डेवलपमेंट। और क्या होता है कि मैथमेटिक्स कई बार इलेवेंथ ट्वेल्थ के बाद हम क्योंकि पढ़ते नहीं है, या फिर पढ़ा होता है तो उतना कॉन्फिडेंस के साथ नहीं पढ़ा होता, या फिर वो कई बार कंसेप्ट क्लियर नहीं होते, क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच नहीं होती, तो ये सारी चीजें होंगी। तो अगर आप 23 बैच को ज्वाइन करना चाहें तो 23, और अगर आप 24 वाले बच्चे हैं तो 24 के बेटा आप सी बैच को देखिएगा और इसको ज्वाइन करिएगा। तो इस तरह से आप न्यू बैचेस के साथ जुड़ सकते हैं और अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर सकते हैं। पर एट ऑफ दिसंबर से बैच स्टार्ट हो, उसके पहले मैं आपको एक चीज जरूर बोलूंगा कि आप जो ये मैंने दो टेस्ट डाले इनके लिए कुछ भी पे नहीं करना है, रजिस्ट्रेशन करके आप इन टेस्ट को दे सकते हैं, कहां स्टैंड कर रहे हैं वो देख सकते हैं। क्योंकि मेरा ये मानना है कि अगर हम सही समय पे सही एक्शन के साथ पढ़ाई करते हैं तो उसका हमेशा फायदा होता है। प्रॉब्लम क्या होती है, जैसे मैं अभी ये देखता हूं कि बहुत सारे बच्चे जो 22 में एग्जाम देने वाले हैं वो अपनी प्रिपरेशन अभी स्टार्ट कर रहे हैं, यानी 21 के दिसंबर में, तो उनको केवल five, five, five and half month मिलेंगे। अब ऐसे में उनके ऊपर बहुत हाई प्रेशर हो जाता है। नंबर वन सिलेबस कवर करना, क्या क्या प्रेशर होता है बताता हूं। नंबर वन सिलेबस कवर करना एंड नंबर टू सिलेबस कवर करने के बाद परफॉर्मेंस देना। तो कई बार टाइम कम होने की वजह से फिर नहीं हो पाने पे फिर ड्रॉप लेना पड़ता है। तो आप सभी जो बच्चे 23 या 24 के लिए एलिजिबल हैं, मैं बोलूंगा आप टाइम रहते हुए पढ़ाई करिए। उससे एक बात बिल्कुल पक्की है कि आपको ड्रॉप नहीं लेना पड़ेगा। And second most important thing कि अगर आप 23 के लिए दे रहे हैं या 24 के लिए, तो आपको अगर 23 के लिए दे रहे हैं तो 4 टू 5 आवर सेल्फ स्टडी के लिए निकालना है, और अगर आप 24 के लिए दे रहे हैं तो 3 टू 4 आवर भी सफिशिएंट है। यानी इतना कम टाइम अगर आप रेगुलर बेसिस पे देंगे, इसके अलावा 2 टू 3 आवर की क्लासेस भी होंगी। तो इसका मतलब यह हुआ कि इधर पे क्लास होगी करीब 2 आवर की, तो अगर आपने अभी से 5 से 6 घंटे देने लगे 24 वाले बच्चे और 23 वाले बच्चे अगर 6 टू 7 8 आवर देने लगे, तो इस बात के चांसेस बहुत हाई होंगे कि आपको बिना ड्रॉप लिए आप एक अच्छा रिजल्ट दे सकें।
और Impetus Gurukul हर तरह के स्टूडेंट को सपोर्ट करता है। जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनको भी मैं आपको एवरी मंथ प्रॉपर गाइडेंस देता हूं कि क्या करना है। बस एक चीज याद रखिएगा कि सेल्फ असेसमेंट, सेल्फ स्टडी के साथ अगर कमिटमेंट पूरा प्रॉपर चल रहा है तो प्रॉब्लम नहीं है, नहीं है तो इमीडिएटली आप Impetus Gurukul में कॉन्टेक्ट करें, ज्वाइन करें। आज सबसे अच्छी बात है कि आप इंडिया के नंबर वन इंस्टीट्यूट से जुड़ रहे हैं, जहां पर रिजल्ट भी है, बच्चे बहुत कुछ सीखते हैं और आप बहुत सारे स्किल्स को डेवलप करेंगे। तो समय रहते हुए एक्शन लेने का फायदा होता है। और अच्छी बात यह है कि आप इजीली आज ये सब बातें पॉसिबल है कि आप घर मान लीजिए नहीं आ पा रहे, क्यों पहले क्या होता था कि क्लास ज्वाइन करना है क्लासरूम तो आपको घर से बाहर जाना पड़ता था, अब आप आ सकते हैं, ओके, नहीं आ सकते तो घर पे पढ़िए। और मैं हमेशा एक बात बोलता हूं कि आप ऑनलाइन, ऑनलाइन स्टडी करिए, केवल ऑनलाइन से क्लासरूम में आप जब भी शिफ्ट होइए, कई बच्चे ऑनलाइन से क्लासरूम में भी शिफ्ट होते हैं, उस केस में फी डिफरेंस पे करनी होती है, पर वो जब भी होते हैं शिफ्ट जब घर पे पढ़ाई नहीं हो पा रही, जैसे घर छोटा है या सेल्फ कमिटमेंट नहीं आ पा रहा है घर पे, या कई बार बैठते हैं डिस्टर्बेंस बहुत है, उस केस में ही मैं बोलता हूं क्लासरूम आइए, नहीं तो आप ऑनलाइन रह के पढ़ाई कर सकते हैं। तो एक बार फिर बता दूं कि एट ऑफ दिसंबर से बैच स्टार्ट हो रहा है और स्टार्टिंग हम बेसिक मैथ्स से करेंगे, यानी नाइन्थ टेंथ लेवल के मैथ्स से करेंगे, और फिर धीरे धीरे हम इसका लेवल को बढ़ाते जाएंगे और करीब करीब टू टू थ्री राउंड्स में सिलेबस को कवर करेंगे, यानी 23 बैच को टू टू थ्री राउंड सिलेबस का पूरा होगा और ट्वेंटी फोर्थ के फाइव राउंड सिलेबस के कंप्लीट होंगे, यानी फाइव साइकिल। और जब सिलेबस का बार बार रिपीटेशन होता है तो डेफिनेटली परफॉर्मेंस भी बढ़ती है और कंसेप्ट भी डेवलप होते हैं, स्पीड भी आती है और उसका फायदा आपको रैंक में सीधा सीधा मिलता है। और आप NIMCET के अलावा अभी आप देख रहे हैं इंडिया में हर जगह पे बच्चों, इम्पीटस के गुरुकुल के, के बच्चों का रिजल्ट है, तो आप NIMCET के अलावा जेएनयू देंगे, डीयू देंगे, सीईटी महाराष्ट्र देंगे, राइट, बीएचयू देंगे, जामिया देंगे, ऐसे कई सारे एग्जाम्स हैं जिन सबको आपको देना है। तो एक बार फिर बता देता हूं कि आपको बैच से जुड़ने के लिए करना क्या होगा। आपको सबसे पहले इम्पीटस की वेबसाइट पे जाना होगा, live dot impetus gurukul dot com. और अगर आप 23 वाले बच्चे हैं, 22, 23 वाले, तो 22, 23 का ऐप बैच को ज्वाइन करना है, और अगर 23, 24 वाले हैं तो सी बैच को ज्वाइन करना है। और अगर आप बाई चांस जो सेशन सुन रहे हैं 22 वाले हैं तो उनके लिए एल बैच है जो 16 नवंबर से स्टार्ट हुआ था और फास्ट ट्रैक कोर्स अब जनवरी से स्टार्ट होगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग बैच को सिलेक्ट करिए और अगर आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है तो आप इन कोर्सेज की टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप सेल्फ स्टडी अच्छे से कर रहे हैं। और क्लासरूम ऑनलाइन दोनों प्रोग्राम स्टार्ट हो रहे हैं एट ऑफ दिसंबर से, रेडी रहिए। सही समय पे एक्शन लेने का हमेशा फायदा मिलता है। और मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप 23, 24 वाले हैं तो आपको 20 घंटे की नहीं, केवल 6 से 8 घंटे रेगुलर पढ़ाई करने की जरूरत है। और जब आप प्रॉपरली ज्वाइन कर लेते हैं तो ये रेगुलरिटी अपने आप बनती है, क्योंकि हम आपको एक तो रेगुलर बेसिस पे Study Material टेस्टिंग देंगे जिससे आपकी रेगुलरिटी मेंटेन रहे। चलिए, thank you and all the best.